नमस्कार दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं ओफलो केम डि आर ऐडरोप के बारे में इसके फायदे जानेंगे, नुकसान जानेंगे और एसे इस्तमाल करने का तरीका भी जानेंगे और कितने दिनों तक इस कौपियों करना चाहिए, इन सबी बातों को भी सी वीडियो में बत करने का और इसमें जो सॉल्ट होता है वो ओफ्लोकससें डेक्सामेथासोन हाइड्रो ऑक्सी प्रोपाइल मेथाइल सेलुलियूज आई और येड्रॉप्स और इसका एम रपी है 38 रुपेज यानि कि 38 रुपेज की यह आपको मिलेगी 10 ml की बॉटल होती है छोटी सी तो आखों की इनफेक्शन बता दो कि किस किस कंडिशन में इसका उप्योग किया जा सकता है जैसे कि आखों में खुजली होना दर्द होना लाल होना पानी आना गेत आना धुंदला दिखना आख का आ जाना आख में जलन होना और आख में छाले हो जाना फुंसी हो जाना और सकता है तो और कान की infection को भी जान लेते हैं अगर कान के अंदर धर्द हो रहा है बहुत ज़्यादा या फिर कान में कान से पानी आ रहा है कान बह रहा है या फिर पुजली हो रही है पस आ रही है और सूजन हो रही है कान में तो भी आप इसका इस्तमार कर सकते हैं कान के अंद दो-दो-तीन-तीन बूंद डाला जाता है सुबह, दोपहर, शाम को या फिर जैसे आपके डॉक्टर बताएं आपको उस परकार से इसका इस्तमाल करना है और जब भी इस्तमाल करना है अच्छी तरह से हिला के इसको उपयोग करना है ठीक है, और इसको अगर बच्चों को डालना है तो बच्चों को तो वैसे इसे नहीं डालना चाहिए ज्यादा चोटे बच्चों को अगर बच्चा पांस साल-च्छे साल तक का है तो उसे डाल सकते है एक-एक बूंद और लेकिन बिना डॉक्टर की सलाके इसको नहीं डालना है क्योंकि इसके कुछ side effect भी हो सकते हैं इसे जितने दिन डॉक्टर बताया है यानि कि 10 दिन 5 दिन उतने दिन ही इसका इस्तिमार करना चाहिए ज्यादा दिन तक उपयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि कि इसमें dexamethasone होता है जो कि एक stwearide होता है जिसका उपयोग ज्यादा दिनों तक नहीं किया जाता है तो अगर आपको इसको डालने से आंक में या कान में कोई जलन होती है यहां फिर दर्ध होता है कुझली होती है आंक बगएर आम इसको डालने से तो आप इसे तुरंद बंद कर दीजिएगा और अपने डॉक्टर को दिखाईएगा दोस्तों अमीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जूरी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब पर ना भूलेगा धन्यवार